मेश राश्यवालों नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आप सभी को बता दें कि आज शाम के 6.50 के बाद आप सभी के जीवन में जो होने वाला है बिल्कुल सपने जैसा लगेगा जी हाँ दोस्तों मजबूरी में ये सच्चाई बता रहा हूँ बताना नहीं चाहता था पर यह बात आप सभी को जानना बहुत ज्यादा आवश्यक है दोस्तों क्योंकि आपने अपने जीवन में कितना कश्ट जहले है जितना दुख दर्द और समस्याओं का सामना किया है दोस्तों उनका परिणाम आपको तो एक ना एक दिन मिलना ही था और समय आपके हाथ में आने वाला है तो इसमें आप मौका कैसे छोड़ देंगे जी हाँ दोस्तों आज का यह वीडियो आप सभी के लिए जीवन का सबसे महत्वपूर्ण और भाग्यशाली वीडियो है दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे आपकी किस्मत घोड़े से भी तेज रफ्तार से दोड़ेगा यह बात आप लिख कर रख लो प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दू आपको यह बात सुनकर बहुत ज्यादा हैरानी हुआ होगा लेकिन यह बात 100% सत्य है वास्तव में अब आपके जीवन में ऐसा बड़ा चमतकार होने वाला है प्यारे दोस्तों, चमतकार को अब नमस्कार करना होगा ऐसा चमतकार आपके साथ होने वाला है साथ ही प्यारे दोस्तों, आपका दुश्मन के साथ कुछ ऐसा अनहोनी होने वाला है कुछ ऐसा घटना घटित होने वाला है जिससे दुश्मन का छक्के छूट जाएंगे दुश्मन का पसीना उतर जाएगा जी हाँ प्यारे दोस्तों ऐसा भयंकर घटना दुश्मन के साथ होने वाला है प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें एक बहुत बड़ी गुप्त खबर आपके लेकर आया हूँ यह गुप्त खबर आपके लिए कल्यूप का सबसे बहतरीन खबर साबित होने वाला है यह खबर आपका जीवन बदल कर रख देगा प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे महा बली बजरंग बली की आशीरवात से आपका जीवन में बहुत बड़ा चमतकार होने वाला है चमतकार देखकर आपको अपनी आँखों पर यकीन नहीं हो और आप यहीं सोचेंगे कि यह जो मैं देख रहा हूँ यह कोई सपना है या फिर हकीकत लेकिन प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे यह कोई सपना नहीं हकीकत होगा और आपका जीवन स्वर्ग से भी सुन्दर होगा इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ लेकिन प्यारे दोस्तों एक बात ध्यान से सुनिएगा अगले 24 घंटे तक आपको किसी भी प्रकार की कोई भी गलती नहीं करना है चाहे कुछ भी हो जाए परन्तु जीवन में आपको यह दो बाते हमेशा याद रखना है नहीं तो प्यारे दोस्तों आपके साथ साथ आपका पूरा परिवार रोड पर आ जाएगा आपका पूरा परिवार बिखर जाएगा आपका पूरा परिवार का सपना चखना चूर हो जाएगा इसलिए प्यारे दोस्तों मेरा बात ध्यान से सुन लो अगले 24 घंटे तक यह दो गलती भूल से भी मत करना जो आगे इस जियोतिश कारेक्रम में आपको बताने वाले हैं फिर देखना प्यारे दोस्तों कल युग में आपको शतायू की खुशखबरी मिलेगी कल युग में आपको सतयू का ताकत मिलेगा आप किसी का भी चेहरा देखकर यह पता लगा लेंगे कि वह व्यक्ति आपके लिए कितना वफादार है या फिर वह व्यक्ति आपके लिए दुश्मन है सब कुछ आप आसानी से पता लगा लेंगे लेकिन प्यारे दोस्तों जोतिश कारेक्रम को पूरा अंत तक देखना होगा इस जोतिश कारेक्रम के माध्यम से आपको तमाम जानकारियां विस्तार से बताने वाले हैं ऐसा जानकारी आपको कोई नहीं बताएगा इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ प्यारे दोस्तों, पहली बार आपके साथ ऐसा होने जा रहा है कि आप जीवन में कुछ बड़ा करने वाले जी हाँ प्यारे दोस्तों, प्रभुश्री राम के आशीरवाद से आप टहल का मचाने वाले हैं प्रभुश्री राम के आशीरवाद से आप बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करेंगे कौन कौन सा टहल का आप मचाने वाले हैं इन सभी के बारे में सम्पूर्ण जानकारी आपको बताएंगे लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस जियोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं तो इस जियोतिश कार्यक्रम को लाइक कर दें और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा भाव से हर हर महादेव, जय बाबा, भोले नात, जय मापारवती, जय बाबा, बागेश्वर धाम सरकार अवश्य लिखें इस से आपके उपर सभी देवी देवताओं का क्रिपा रहेगा, सभी देवी देवताओं का आशीरवाद आपके उपर बना रहेगा और आप दिन, दुगनी रात, चौगनी तरक्की करेंगे तो चलिए प्यारे दोस्तों, बिना देर किये जानते हैं, आखिर आपको कौन-कौन सी दो गलती है और किन-किन बातों का आपको विशेश ध्यान रखना है साथ ही प्यारे दोस्तों कौन-कौन सा क्षेत्र में आपको लाभ मिलेगा कौन-कौन सा क्षेत्र में आप अपना जलवा दिखाएंगे कौन-कौन सा क्षेत्र में आपको ईश्वर का भरपूर साथ मिलेगा तो सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि आपको यह दो गलती भूल कर भी नहीं करना है चाहे मर जाना परन्तु यह गलती कभी मत करना सबसे पहले गलती जो आपको नहीं करना है कोई भी काम करने से पहले आप सलाह बहुत सारे लोगों से लेते हैं और यह ठीक भी है लेकिन प्यारे दोस्तों प्यारे दोस्तों, जब भी कोई कार्य करें, जब भी कोई नया काम की शुरुआत करें, तो खुद के दम पर करें, खुद के विश्वास से करें, और सबसे महत्वपूर्ण बात आपका अगला कदम क्या होने वाला है? आप अगले कदम किस दिशा में रखने वाले हैं यह बातें किसी को पता नहीं होना चाहिए यह बातें किसी को कानो कानो खबर नहीं होना चाहिए इस बात का ध्यान रखना क्योंकि प्यारे दोस्तों अगर आपका प्लान पहले से ही आसपास में फैल जाता है तो उसमें से कुछ लोगों को आपका प्लान के बारे में जान कर आपका काम के बारे में जान कर बुरा लगने लगता है जलन होने लगता है और ऐसे लोग आपके उपर जादू टोना करके आपका काम बिगडने का कार्य करता है आपको बरबाद करने के लिए साजिश रचता है इसलिए प्यारे दोस्तों, मेरा आपसे एक ही सलाह रहेगा अपना गुप्त बातें किसी को मत बताईएगा आपका अगला कदम क्या होने वाला है, यह बातें किसी को पता नहीं चलना चाहिए दूसरी, जो गलती आपको नहीं करना है प्यारे दोस्तों, आप लोगों पर बहुत ही जल्द भरोसा कर लेते हैं कोई भी व्यक्ति अगर आपको जूठी कहानी भी बता देता है और आपसे मदद मांगता है तो आप तुरंत मदद के लिए तयार हो जाते हैं, क्योंकि आप दिल की बहुत साफ इनसान है आप बहुत सचे इनसान है, आप बहुत भोले इनसान है और आपका भोलापन का फाइदा कुछ लोग उठा रही है जूठी कहानी आपको सुनकर आपको भावुक कर देता है और आप उनकी बातों में आसानी से फंस जाते हैं और उनका मदद करते हैं लेकिन जब उस व्यक्ती से मदद मांगते हैं, तो आपको उस व्यक्ती से मदद नहीं मिलता है वह व्यक्ति आपको हमेशा रोकर ही सुनता है और कभी भी वह व्यक्ति आपका मदद नहीं करता है तो प्यारे दोस्तों ऐसे लोगों से भी थोड़ा दूर रहे ऐसे लोगों पर विश्वास न करें ऐसे लोगों के साथ थोड़ा उठना बैठना कम कर दें प्यारे दोस्तों बहुत बहुत बधाई हो, चमक गई आपकी किस्मत, मिल गया महनत का फल, मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, अब आपका जल्वा सारी दुनिया देखेगी, प्यारे दोस्तों, मेरा भविश्यवानी गलत निकला, तो मैं जिन्दगी भर आपका गुलाम बन कर रहूंगा, आपक समझने की भूल मत करना, मेरा भविश्यवानी ग्रह गोचर के आधार पर आधारित है, जो की 100% सटीक है, प्यारे दोस्तों, ऐसा भविश्यवानी आज तक किसी ने नहीं किया होगा, जो भविश्यवानी आज हम करने वाले हैं, ऐसे में प्यारे दोस्तों, जो आज इस जय कर आपकी आँखों से भी आँसू बहेगा जी हाँ प्यारे दोस्तों ऐसा बवाल होने वाला है लेकिन प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें जो आपकी आँखों से शुब रहेगा वह खुशी के आँसू होगा क्योंकि प्यारे दोस्तों अचानक आपको बड़ी खुश्खबरी मिल जाता है या फिर कुछ ऐसा चीज हाथ लग जाता है जिसके लिए वह व्यक्ति कभी उम्मीद नहीं किया रहता है तो उनके आंखों से खुशी के मारे आंसु निकलाता है और ऐसा ही आपके साथ होने वाला है प्यारे दोस्तों खुशी के मारे ऐसा चमतकार होने जा रहा है प्यारे दोस्तों मैं आप लोगों से वादा करता हूं मैं आप लोगों के सामने घोशना करता हूं अगर मेरा भविश्यवानी गलत हुआ तो मैं 21,000 का इनाम दूँगा यह मैं आप लोगों के सामने घोशना करता हूं लेकिन प्यारे दोस्तो आपको पूरा ज्योतिश कार्यक्रम अंत तक देखना होगा ज्योतिश कार्यक्रम को बिलकुल भी स्केप मत करना ज्योतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना तब ही जो है प्यारे दोस्तों इस जोतिश कार्यक्रम का आप लाभ उठा पाएंगे तो प्यारे दोस्तों, जोतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे और 11 जानकारी विस्तार से जानेंगे. लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूं. क्रिपया करके इस जोतिश कार्यक्रम को एक लाइक जरूर कर दें और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में आप अपनी परेशानी लिख सकते हैं. आपको जो भी परेशानी है उसका समाधान हम आपको बताएंगे. इसलिए प्यारे दोस्तों आप अपनी परेशानी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं. साथ ही प्यारे दोस्तों, रोजाना ग्यानवर्धक जियोतिश कार्यक्रम सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस चैनल के साथ जुड़ जाएं. प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें. आपकी तकदीर का पासा पलटने वाला है. क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपके पक्ष में नौ देवी देवताओं का सपोर्ट है. नौ देवी देवता आपके उपर महरबान हो चुके हैं. नौ देवी देवता आपके घर के आसपास रह रहे हैं. और यह सभी देवी देवता मिलकर आपको संसार की सारी खुशियां देना चाहता है क्योंकि प्यारे दोस्तों आपका परीक्षा का समय अवध ही समाप्ध हो चुका है अभी तक अपने जीवन में जो गरीबी खेल रहे थे जो आप परेशानियों का सामना कर रहे थे वह सब आपकी परीक्षा चल रहा था क्योंकि प्यारे दोस्तों जब ईश्वर किसी व्यक्ती को बहुत कुछ देना चाहते हैं जब ईश्वर किसी व्यक्ती को अमीर बनना चाहते हैं तो उससे पहले उसे व्यक्ती से परीक्षा लेता है कि इस व्यक्ती को जो मैं देने जा रहा हूँ, यह चीज लेने लायक, यह व्यक्ती है या फिर नहीं। इसलिए इश्वर जब भी किसी व्यक्ति पर महर्बान होते हैं और कुछ देना चाहते हैं तो उससे पहले उस व्यक्ति से परीक्षा अवश्य लेते हैं और आप परीक्षा में पास हो चुके हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब नौ देवी देवताओं की कृपा दृष् हज गुना ज्यादा अब आपको सुख की प्राप्ति होने वाला है। यह बात आप लिख कर रख लो। प्यारे दोस्तों, दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो थोड़ी सी काम्याबी हासिल करके बहुत ज्यादा घमंड करने लग जाते हैं। लेकिन आपको ऐसा बि कुछ भी हो जाए। चाहे आप कितनी भी बड़ी उंचाई तक पहुँच जाए। चाहे आप कितनी भी बड़ी काम्याबी हासिल कर ले लेकिन आपको अपना पैर जमीन पर जमाई रखना है। आपको आसमान में उड़ने की कोशिश नहीं करना है। फिर देखना प्यारे पूरा जिन्दगी आपका यह सभी देवी देवता मिलकर स्वर्ग बना देगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता प्यारे दोस्तों, यह एक गलती भूल कर भी मत करना। नहीं तो प्यारे दोस्तों, इस जन्म में आपको बहुत बड़ा नरक भोगना पड़ेगा। जी के लिए आपको बता दें। आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। इस नाम का व्यक्ति और सबसे बड़ी बात यह है कि यह दुश्मन आपके बहुत करीब रहता है। आपके आसपास रहता है। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें। इस नाम का दुश्म बहुत खतरनाक होता है प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे यही वह दुश्मन है जो आपके पूरे परिवार के उपर जादू टोना कर रहा है पिछले पांच सालों से आपका घर परिवार को बांध दिया है जिस वजह से प्यारे दोस्तों आप अपने जीव तरक्की नहीं कर पा रहे हैं प्यारे दोस्तों साथ ही साथ यह भी देखने को मिल रहा है आपका व्यापार में भी बाधा आ रहा है आपके व्यापार भी अच्छे से नहीं चल रहा है आपको नौकरी में काम्याबी नहीं मिल रहा है नौकरी में आप तरक्की नहीं कर पा तो प्यारे दोस्तों, आखिर इस नाम का दुश्मन ने आपके साथ ऐसा कौन सा जादू किया है, जो आपको अपने जीवन में इतना ज्यादा परेशानी हो रहा है, तो प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, इसमें घबराने वाली कोई ऐसी बात नहीं है, जिससे आपको घबराना पड़े, इसी लिए प्यारे दोस्तों, बिल्कुल मत घबराना, प्यारे दोस्तों, मुझे पता आपको अच्छे से नींद नहीं आता होगा, और आपके मन में तरह तरह का खयाल आता होगा, आपको कभी-कभी ऐसा भी लगता होगा, कि घर छोड़ कर कहीं दूर चले जाएं आपको घर छोड़ कर भागने का मन करता होगा क्योंकि दोस्त तुम आप अपने जीवन से इतना ज्यादा परेशान हो चुके हैं कि अब आपका जीने का इच्छा नहीं करता है अब आपको बिल्कुल भी जीने का मन नहीं करता ये बात मुझे पता ह तो प्यारे दोस्तों आखिर इन परेशानियों से आपको कैसे छुटकारा मिलेगा इसके लिए आपको क्या कुछ करना होगा सब कुछ आपको इस ज्योतिश कार्यक्रम में बताने वाले हैं इसी प्यारे दोस्तों ज्योतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक जो आपका जीवन बर्बाद कर रहा है। बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आखिर आपको कौन-कौन सी सावधानी बरतनी होगी और कौन-कौन सा विशेश बातों पर आपको ध्यान देना होगा। और आपका दुश्मन का क्या नाम है। इन सभी के बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, जोतिश कार्यक्रम को बिल्कुल अकेले में देखना और अंत तक देखना प्यारे दोस्तों, जोतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे. लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस जोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं तो इस जोतिश कार्यक्रम का एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दे प्यारे दोस्तों इस चैनल को सबस्क्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाए ताकि आपको आने वाले समय में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना हो प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे जब आप परेशान होते हैं, जब आप बहुत अधिक दुखी होते हैं, तो आपका दुश्मन खुशी से उचल पड़ता है, और फिर से यह व्यक्ति आपके उपर जादू टोना करवाने लगते हैं। प्यारे दोस्तों, ऐसा दुश्मन किसी का ना हो, बस यही मेरा ईश्वर से प्रार्थना है, इश्वर से यही मेरा कामना है। बस आप जोतिश कारिकरम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना मेरे प्यारे साथियों आपका किसमत का सूरज निकलने वाला है, अब आपका जीवन में खुशियां दस्तक देने वाली है, अब आपकी घर की सारी परेशानियां खत्म होने वाला है, इस बात की मैं आपको ग पीछे हाथ धोकर पड़ा है, प्यारे दोस्तों, यह दुश्मन आपका पिछले जन्मों से पीछा करते आ रहे हैं, जी हाँ प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे, यह दुश्मन आपका पिछले जन्म का है, पिछले जन्म में आप इस व्यक्ति के साथ बहुत गल जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों साक्षात बाला जी का आशीरवाद आपके उपर बना हुआ है। कोई आपका कुछ नहीं बिगार सकता है। बशर्ते आपको आर नाम वाले व्यक्ति से बहुत ज्यादा सतर्क रहना होगा। प्यारे दोस्तों, आर नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, ये व्यक्ति दिखावा ऐसे करता है, जैसे आपके लिए इसका जान भी हाजिर है, लेकिन असलियत में ये व्यक्ति आपका बहुत बड़ा शत्रू है, इसलिए बहतर रहेगा, इस व्यक्ति से जियोतिश कार्यक्रम में बताने वाले हैं, प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, ये गुप्त खबर आपकी जीवन की सारी परेशानियां खत्म कर देगी, प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, आज का भविश्यवानी 100% सटीक है, इस बड़ा जटका लग सकता है तथा आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुन्दर हो सकता है जी हाँ प्यारे दोस्तों ऐसा महा बदलाव आपके जीवन में होने वाला है प्यारे दोस्तों आपके साथ बहुत बड़ा खत्रा होने वाला है प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें। आपके जीवन में लगातार समस्याएं देखने को मिल रहा है। इसलिए दो। सावधान रहना बहुत आवश्यक है क्योंकि इन लोगों की वजह से आपको बहुत ज्यादा कश्ट हो रहा है। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें। इस जियोतिश कार्यक्रम में जो गुप्त बात आपको बताने जा रहे हैं, उससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। आपका जीवन का सारा समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएंगी। लेकिन प्यारे दोस्तों, इस समय अवध ही में आपको भगवान शिव का जला भिशेक करना होगा, इस से आपके घर की नकारात्मक शक्तियां खत्म होगी और सकारात्मक शक्तियां संचार करेगी, जिस से आपके घर में सुख शान्ती बनी रहेगी। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, जिस दिन का इंतजार आपका ही सालों से कर थे, वैसा समय आ चुका है, जी हाँ, प्यारे दोस्तों, आप बिलकुल सही सुन रहे हैं, अब चैट और पठ दोनों आपका होगा, ऐसा दुरलब योग का निर्माण हो चुका है, प्यारे दोस्तों, किसी ने सची कहा है, किसमत का लिखा कोई बदल नहीं सकता है, जो आपके किसमत में लिखा है वह, आपको मिलकर रहेगा प्यारे दोस्तों, सिर्फ 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है, और बहुत बड़ी खुश खबरी आपको मिलने वाला है, प्यारे दोस्तों, एक बात कान खोल कर सुन लो, अगले 24 अभी खुद चल कर आपके पास आएगी, जी हाँ, प्यारे दोस्तों, ऐसा भयंकर चमतकार आपके जीवन में होने वाला है, अब आप दुनिया का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति बनने वाले हैं, क्योंकि प्यारे दोस्तों, खुद ब्रह्मा ने आपका किसमत में यह दो ची प्यारे दोस्तों, अब आपका घर पैसों से भर जाएगा, इतनी बड़ी खुश खबरी आपका इंतजार कर रहा है, प्यारे दोस्तों, मुझे पता है, आपको मेरी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा होगा, लेकिन प्यारे दोस्तों, यह बात सत्य है, कि आपके जीवन में ऐसा ही बड़ा चमतकार होने वाला है और यह सब आप अपनी आँखों से देखेंगे प्यारे दोस्तों चमतकार देखकर आप सदमे में जा सकते हैं इसी लिए मेरा आप से सलाह अगले 24 घंटे तक बिल्कुल भी अकेले मत रहना आप अपने परिवार वालों के साथ रहना प्यारे दोस्तों यह बातें सुनकर आपको फिल्मी लग रहा होगा लेकिन यह हकीकत है और यह होकर रहेगा लेकिन प्यारे दोस्तों अगले 24 घंटे तक यह एक गलती आपको भूल कर भी नहीं करना है जो आगे इस जियोतिश कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं प्यारे दोस्तों जियोतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस जियोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं तो इस जियोतिश कार्यक्रम को लाइक कर दें प्यारे दोस्तों में रोज रोज आप लोगों से विनती करता हूँ और आप से कहता हूँ कि आप हमारे जोतिश कारेकरम को लाइक करें लेकिन आप लोग जोतिश कारेकरम पूरा देखते हैं परन्तु जोतिश कारेकरम को लाइक नहीं करते हैं जिस वजह से प्यारे दोस्तों मुझे बहुत बुरा लगता है, लेकिन प्यारे दोस्तों मुझे उम्मीद है। आज आप मेरी भावनाओं को समझेंगे और आप इस जोतिश कारेकरम को लाइक करेंगे प्यारे दोस्तों। रोजाना आपके लिए इतना खास और महत्वपूर्ण जानकारी जुटाने के लिए मुझे बहुत अधिक मेहनत करना होता है। उसके बाद आपके लिए इतना हास और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं और इसके लिए आप से कुछ नहीं चाहते हैं। बस आपसे इतना ही चाहते हैं, आप हमारे इस ज्योतिश कार्यक्रम को लाइक कर दें। प्यारे दोस्तों, आपको कल्युक की सबसे बड़ी और भयंकर खुशखबरी मिलेगी या मैं आपको वचन देता हूँ, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका कुंडली का विशलेशन 100% कर चुका हूँ, जिसमें यह पता चला है कि आपका कुंडली में आपके लिए धन योग का निर्मान हो चुका है, जिससे आपको अब हजारों प्रकार की खोज खबर या मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, खुश खबरी सुनकर आप चौक जाएंगे। ऐसी खुश खबरी अब आपको मिलने वाला है। कान खोल कर सुन लो। ऐसा जियोतिश कार्यक्रम आपको और कहीं नहीं मिलेगा। इसलिए जियोतिश कार्यक्रम पूरा आखिरी तक देखना, बिलकुल भी जियोतिश कार्यक्रम को मिस मत करना, वरना आपकी जिन्दगी की सूरज डूब जाएगी। तथा मेरा भविश्यवानी गलत प्रूफ करके दिखा दे, तो मैं जीवन भर उसका गुलामी करूँगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ। प्यारे दोस्तों, ज्योतिश कार्यक्रम बड़ा ही खास है और खास आपके लिए इस ज्योतिश कार्यक्रम का निर्मा प्यारे दोस्तों, आपका छुपा दुश्मन का नाम सामने आने वाला है। प्यारे दोस्तों, बागेश्वर बाबा के पर्चे में आपका तीन गद्दारों का नाम आया है। जी हां, प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपका जीवन में तीन बड़ा गद्दार है जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहा है प्यारे दोस्तों जब बागेश्वर बाबा ने आपका परचा देखा तो बागेश्वर बाबा खुद हैरान रह गए क्योंकि प्यारे दोस्तों यह तीनों गद्दार कोई और नहीं बलकि आपका अपना ही है जिसे अच्छे तरीके से जानते हैं प्यारे दोस्तों यह तीनों लोग दिखावा ऐसे करता है जैसे आपके लिए यह तीनों लोग जान भी देने के लिए तैयार है लेकिन असल में यह तीनों लोग आपका जान लेना चाहता है आपको यह तीनों लोग जान से मारना चाहता है और आपका प्रॉपर्टी पर कब्जा करना चाहता है। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें। इन तीनों लोगों का नाम सुनकर आपको भयंकर जटका लगने वाला है। नाम सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, इस जोतिश कार्यकरम अकेले में मत देखना, प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें। जब आप इन तीनों लोगों का नाम सुनेंगे, तो आपका पैरों तले जमीन खिसक जाएगा। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें। यह तीनों लोग मिलकर आपको और आपका पूरा परिवार को बरबाद कर रहा है। इन तीनों लोगों की वजह से आप अपना जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। जिस दिन आप इन तीन लोगों से रिष्ट का नाता तोड़ देंगे, उसी दिन से आप दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करने लग जाएंगे। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ। प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें। पिछले दस सालों में जो नहीं हुआ, वह अब होने वाला है आपका दुश्मन ने अच्छे से तैयारी कर लिया है। आपका पूरे परिवार को बरबाद करने के लिए अगर आप अपना परिवार को सही सलामत देखना चाहते हैं। अगर आप चाहते हैं आपके परिवार के साथ कोई अन्होनी ना हो, तो लड़ाई लड़ने के लिए मैदान में उतर जाओ वरना आपके साथ-साथ आपका पूरा परिवार रोड पर आजा प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें अगले 24 घंटे के अंदर यह व्यक्ति आपके उपर जानलेवा हमला करने वाले हैं यह व्यक्ति आपके उपर बहुत बड़ा तीर चलाएंगे इसलिए प्यारे दोस्तों आपको इन दुश्मनों से बच कर रहना होगा इन दुश्मनों से आपको सावधान रहना होगा नहीं तो प्यारे दोस्तों आपका जीना हराम हो जाएगा तो प्यारे दोस्तों आखिर आपका चुपागद्दार कौन है? कौन है यह तीन लोग जो आपके जान के पीछे पड़े हैं और कैसे इन लोगों से आपको बच कर रहना है? इन सभी के बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं लेकिन सबसे पहले आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस जोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं तो इस जोतिश कार्यक्रम को लाइक कर दे और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सक्चे श्रद्धा भाव से हर हर महादेव जय बाबा भोले नाथ अवश्य लिखे बाबा भोले नाथ का विशेश क्रिपा आपके एवं आपके पूरे परिवार के उपर हमेशा बना रहेगा प्यारे दोस्तों इन तीन दुश्मनों से आपको बच कर रहना होगा नहीं तो प्यारे दोस्तों, आने वाले 24 घंटे के अंदर आपका जीवन बर्बाद करके रख देगा. आपका जीवन नर्क के समान हो जाएगा. आपका जीवन गली के कुत्ते जैसा हो जाएगा. प्यारे दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें. पिछले दस सालों से ये तीनों लोग मिलकर आपके उपर जादु टोना कर रहा है. ये तीनों लोग मिलकर आपके उपर जानलेवा हमला कर रहा है. साथ ही, प्यारे दोस्तों, भरे समाज में ये तीनों लोग आपका प्लान कर रहा है। अगर समय रहते इन लोगों से रिश्टानाता नहीं तोडएंगे तो जिन्दगी भर खून के आंसू रोना पड़ेगा। प्यारे दोस्तों समय बहुत कम है और घटना आपके साथ बहुत बढ़ा होने वाला है इसलिए प्यारे दोस्तों मैं आपको एक ही बात कहना चाहूंगा जितना जल्दी आप इन तीन लोगों से खो जाएंगे उतना ही आपके लिए बहतर होगा प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दे जब बागेश्वर बाबा ने आपका नाम का परचा निकाला उसे देखकर बागेश्वर बाबा खुद रो पड़े और बागेश्वर बाबा ने तुरंत बाला जी महाराज से यह अरजी लगाया कि ऐसा किसी के साथ ना हो जैसे आपके साथ होने जा रहा है ऐसा किसी भी व्यक्ति का दुश्मन ना बने जैसा दुश्मन आपका बना है किसी के साथ कोई अनर्थ ना हो तुरंत बागेश्वर बाबा ने बाला जी महाराज से यह अरजी लगाई है तो आप इस बात से समझ सकते हैं कि आपका यह तीनों दुश्मन कितना बड़ा गद्दार है ये लोग एक दो साल से नहीं बलकि पूरे दस साल से आपके पीछे पड़ा हुआ है आपको बरबाद करने के लिए दिन रात प्लानिंग करता रहता है दिन रात आपको बरबाद करने के बारे में सोचते रहता है तो प्यारे दोस्तों ये तीनों लोग कौन है और क्यों आपके जान के पीछे पड़े हैं इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, जियोतिश कार्यक्रम को पूरा आखिरी तक देखना, जियोतिश कार्यक्रम को बिल, कभी मिस मत करना। प्यारे दोस्तों, आपका छुपा दुश्मन का नाम आर पी और पी अक्षर से शुरू होता है। यही तीनों लोग हैं जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। यही तीनों लोगों में से एक ऐसा भी व्यक्ति है जो आपको मार कर मिट्टी में मिला देना चाहता है। जिम्मत कहना कि यह हमारे साथ क्या हो गया, आखिर अब इस घटना से कैसे बचा जाए क्योंकि प्यारे दोस्तों यही वह समय है जिससे आप आने वाले घटनाओं से बच सकते हैं, इस समय अवधि में अगर आप अपने दुश्मन से रिष्टा रिष्टा तोड़ देंगे त एक या आरस्था जजार का इनाम दूँगा, प्यारे दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें, यह एक देवी आपसे प्रसन्न हो चुकी है, यह देवी अब आपको करोड़ पती बना देगी, लेकिन प्यारे दोस्तों आपको यह एक गलती नहीं करना है, प्यारे दोस 24 घंटे आपके व्यक्तिगत जीवन में संतुलन और शांती लेकर आएंगे। आप परिवार के साथ समय बिताने का अवसर प्राप्त करेंगे। जिससे संबंधों में मधुरता आएगी। किसी पुराने मित्र या रिष्टेदार से मुलाकात हो सकती है। जो आपकी यादों को ताजा करेगा और खुशी का संचार करेगा। भगवान कुबेर महाराज और माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से आर्थिक स्थिती में सुधार के संकेत है। आपके आये के स्रोतों में व्रिध्य हो सकती है और कुछ अप्रत्याशित धनलाभ भी हो सकता है। यदि आपने कहीं निवेश किया है तो उससे लाभ प्राप्ति के संकेत मिल रहे हैं। यह समय आर्थिक योजनाओं और बजट को पुनह सुसंगत करने के लिए भी उत्तम है। करियर के क्षेत्र में आपको नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं, उन्हें सफलता मिल सकती हैं। जो लोग पहले से कारिरत हैं, उन्हें अपनी मेहनत और समरपण के फलस्वरूप, प्रमोशन या वेतन वृद्ध की संभावना है। व्यवसाई वर्ग के लिए यह समय नई योजनाओं और परियोजनाओं को आरंभ करने के लिए अनुकूल है। भागीदारी के व्यवसाई में भी लाभ की संभावना है। डारिस, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य की दृष्टि से यह समय आपके लिए अच्छा है। मानसिक और शारिरिक स्वास्थ्य में सुधार के संकेत हैं। यदि आप किसी पुरानी बीमारी से जूंज रहे हैं, तो उसमें राहत मिल सकती है। नियमित व्यायाम और योग करने से आपको लाभ होगा। साथ ही अपने आहार पर ध्यान देने की भी आवश्यक्ता है। सादा और पौश्टिक आहार अपनाएं। प्रेम और विवाह प्रेम जीवन के लिए यह समय सुखद रहेगा। प्रेमी युगल एक दूसरे के साथ समय बिता कर अपने संबंधों को मजबूत करेंगे। यदि आप विवाह की योजना बना रहे हैं, तो यह समय अनुकूल है। विवाहित जीवन में भी समझदारी और सावनजस्य बना रहेगा। जीवन साथी के साथ बिताया गया समय आपको संतोश और खुशी देगा। अरदरग्रासन्ना ओसन्ना। शिक्षा छात्रों के लिए यह समय विशेश रूप से शुब है। आपको अध्ययन में एकागरता बनाए रखने में सफलता मिलेगी। परीक्षा में अच्छे परिणाम प्राप्त करने के संकेत है। उच्च शिक्षा की योजना बना रहे छात्रों के लिए यह समय नए अवसरों को तलाशने और उनके लिए तैयारी करने का है। आपकी मेहनत और प्रयास आपको सफलता की ओर ले जाएंगे। डडी, डडी, यात्रा यात्रा के द्रिष्टिकोंड से यह समय अनुकूल है। कामकाजी यात्रा या परिवार के साथ अवकाश यात्रा दोनों ही सफल और सुखद रहेंगे। यात्रा के दोरान नए लोगों से मिलने और नए जगहों को देखने का अवसर मिलेगा, जिससे आपका अनुभव और ज्ञान बढ़ेगा। आध्यात्मिक्ता आने वाले 24 घंटे आपके लिए आध्यात्मिक उन्नति का भी समय है। ध्यान और प्रार्थना में आपका मन लगेगा और आप आंतरिक शांति का अनुभव करेंगे। यात्रा या किसी आध्यात्मिक गुरू का साननिध्य प्राप्थ हो सकता है। यह समय आपके आत्मिक विकास के लिए भी महत्वपूर्ण है। दाई, सामाजिक जीवन, सामाजिक जीवन में भी सक्रियता रहेगी, समाज के कारियों में सहभागिता बढ़ेगी और आप अपने सामाजिक दाइरे में प्रतिष्ठा प्राप्त करेंगे, किसी सामाजिक कार्यक्रम में आपकी महत्वपूर्ण भूमिका हो सकती है, जिससे आ लक्ष्मी कुबेर मंत्र का जाब करें। डो, अपने घर और कार्यस्थल को स्वच और व्यवस्थित रखें। तीन, गरीबों और जरूरत मंदों की सहायता करें और उन्हें दान दें। चार, नियमित रूप से माता लक्ष्मी और भगवान कुबेर की पूजा अर्चना करें। व्रत और उपवास रखें, विशेशकर शुकरवार के दिन। आने वाले 24 घंटे आपके जीवन में सकारात्मक बदलाफ और खुशहाली लेकर आएंगे। भगवान कुबेर महाराज और माता लक्ष्मी जी के आशिरवाद से आप हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे। ध्यान रखें कि महनत और इमानदारी आपके मार्ग को सरल और सुगम बनाएंगे। अपनी आस्था और विश्वास को मजबूत रखें और ईश्वर की कृपा का अनुभव करें।